और फिलाल आपको सीधी ले चल रहे हैं केरल के पलककर में जहां प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी इस वक्त एक चुनावी रैली को संबोधित कर रहे हैं लेकिन मैं आपको विश्वा दिलाता हूँ ये जो आप तपस्या कर रहे हैं ये कठिनाई जेल रहे हैं मैं आपकी इस तपस्या को कभी बेकार नहीं जाने दूंगा आपने मुझे जो प्यार दिया है इस प्यारतों में ब्याज समेत लोटाऊंगा और मैं विकास करके लोटाऊंगा मेरे भाईयों बहनों विकास करके लोटाऊंगा मैं हरान हूं एक गौड्स ओन कंट्री हर हिंदुस्तानी ये बात बताते समय इतना गर्म मैसूस करता है इतना अभिमान मैसूस करता है लेकिन पिछले साथ साल तक जिनों ने यहां राज किया है सिवाए केरल को बरबात करने के कुछ नहीं किया है मैं इस धर्ती पर पहले भी कई बार आया हूं कई जन सभाएं भी संबोधित की है लेकिन ऐसा द्रश्य मैं आज पहली बार देख रहा हूं केरल के इस चुनाओ के मेरी ये पहली सभा है और वैसे भी पालगाट ये केरल का प्रवेश्वार है अगर प्रवेश्दार पर इतना जोस के साथ स्वागत होता है तो इस बार केरल की विधान सभा में एस तीसरी शक्ती निरनायक शक्ती उभर करके आ रही है ये मैं साब देख रहा हूं भाई केरल के मेरे भाई ये भहनों हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा पड़े लिखे लोग आप है पूरे हिंदुस्तान को अगर जानना है तो केरल का कोई न कोई व्यक्ती हिंदुस्तान के किसी न किसी में बैठा होगा आप यहां बैठ करके पूरे हिंदुस्तान का खाका निकाल सकते हैं इतनी ताकत केरल के लोगों की है केरल के लोग समझदार है पड़े लिके है अनुभवी है लेकिन बहुत भोले है केरल के लोग समझी नहीं पाते हैं कि केरल को लूटने का केरल को बदना बरबात करने का कैसा परफेक्ट साइन्टिपिक एरेंजमेंट हुआ है वो आप समझी नहीं पाते हो अब देख रहते केरल के पलक कर से पतार मंति नरेंद्र मोधी के चुनावी रैली इसी के साथ इस बुल्ट में फिलाल इतना ही नमस्कार